कि क्या ऐसा कोई वाइरस है जो सीधा बोडी के अंदर गया और रोग को पैदा कर दे ऐसा नहीं है ना तो दोस्तों आज अपन बात करते हैं कि वास्ता में कोरोना वाइरस क्या चीज है और इसका आईविद के गरंतों में रिशी मुन्यों ने क्या वर्णन किया है तो इसके के बारे में मैं आपको बताऊंगा मैं डॉक्टर तेजस मोधी आईविदा टैक में आपका बहुत-बहुत स्वाकत है आज मैं आपको बताऊंगा कि वास्ता में कोरोना वाइरस है या नहीं है और यह एपडेमिक है या नहीं है अब बात करते हैं कि यह जो वाइरस है यह क वर्ण कर दिया था तो चरक ने कहा मैं उन सभी रोगों का नाम नहीं कर सकता हूं क्योंकि मैंने बहुत से रोगों का नामगण पहले से ही कर दिया है उन्होंने एक बात बोली इसका जो वर्ण है चरक सहीता चरक सुत्र मतलब चरक के सुत्र पार्ड अध्याय नंबर 18 और स्लोक नंबर 46 पे उन्होंने वर्ण किया और नाहीं सर्व विकार अनाम मतलब जो डीलीं मतलब डीजीज जो इंप्ěक्सिंस है सायं कुपितोब्स रखे करेगा मतलब समुत्हां क्या है। वह कॉस की उपखषा करेगा।nt प्रकृति हो époचे रोखי嘿 कोई भी रोग आएगा कि वह कॉस्वा की उपखषा करेगा। मतलब शाइनाम क्या हुआ था। शाय नाम क्या हुआ हुआ उन्हों ने मास का बैट का सेवन हिक चमकादळ का सेवन गिया इसलिए उनको वहां की यह समझ्षा हुई लेकिन अब बात यह है कि मैं वहां चमका दड़ अभी इंडिया में इंडिया में मास्ट सेवन करने वाले बहुत कम है देफिनेट है वह चीज यहां पर नहीं होगी अब वाइरस से लो इंफेक्शन फैल भी गया लेकिन यह क्या करता है इस्तानांकर गतश चेव मतलब कॉस्ट तो हो गया कि यह वाइरस है कि इसका क्या है वाइरस क्या है इसने बैट खाए यह जो चंका दड़ है वो लिया बाइरस का इंफेक्शन हुआ वाइरस का इंफेक्सिन हुआ वह इस्तानां तर गतश चेव मतलब जहां से वह एंफेक्शन हुआ वह चलके बहुत सारे रोगों को पैड़ा कर सकता है मतलब इसने कै रोगों को उत्पंद कर सकता है चरक ने आगे तीन लाइन और लिखी है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है वो भी लेकिन अपने को यह सबना जरूरी है कि क्या वाइस्ता में यह कुरोना है वो एक मामारी थी मैं कहता हूं एक कोई मामारी नहीं थी आज के भाल सिरकार की रियल में है 1.4% यानि कि 100 में से एक विक्ती मरेगा और 1.4 बैड पे रहेगा मतलब इसका जो रेश्यो है वो बहुत कम है तो यह मामारी कैसे हूई महा मारी महा मारी महा मारी वाइरस महा मारी कोरोना वाइरस महा मारी कहा है मामारी यह तो 1.2% ही है तो महा मारी कैसे हूई कि लोगडाउन वगरा यह करना है यह सब मुझे थोड़ा था क्योंकि यह राजनेतिक मुद्धा है इस पर आप नहीं जाएंगे यह सरकार की अलग तिंग है लेकिन मैं यह करता हूं कि इंटरनेशनल एक प्रेसर था चीन की चाल थी जो चीन उसकी अपनी चाल में से खरा उत प्रेशा को ढाल लेता है अपने में और उसका यह समधान भी कर लेता है तो दोस्तों इसका जो दूसरा वीडियो है मैं आपको अगले वीडियो में यह बताऊंगा लेकिन यहां यह समझना बहुत जरूरी है और आज से एक बात को गांट बांदे कि बविश्य में कोई भी ऐसा रोग आएगा तो ये आईविद की लाइन हमेशा याद रखनी है आईबिद की ये लाइन हमेशा यार रखनी है चरक नकिया बोला कि भुश्य में लाखो रोग आएंगे मैं उनका नामगर्ण नहीं कर सकता हूँ कि जो भी रोग होगा प्रकृति में या इन फूचर पित और कफ इससे उपर नहीं जा सकता है क्योंकि मनुश्य के प्रक्रति इनसे उपर नहीं है वो इससे परे नहीं रह सकता हो वो इससे दूब नहीं रह सकता हो क्योंकि इसने बोला है वात पित और कफ अब जनरल सी बात है कोई भी वाइरस आ गया वो अपने यहां यह अपनी नाके अपना है यहांसमाजिल्दी है यह अपना यह मूह है यह अपना अमूह है आप टैंसर ना लें आपको तो यह देखना है कि वह जो रोग है वो कहां से आया आपको रिशर्चछ करनी है कि वास्ते में उसका कारण क्या है यह best LIVE करन है यह वो कारण है वो कारण को आप दूर कर देे तो वो रोग होगा ही नहीं तो तो दोस्तों इस वीडियो का आपका फस्ट पार्ट आपको कैसा लगा विडिया आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइब करें सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ऐसे वीडियो आपको यह मिलते रहें और साथ में इस वीडियो को उन बढ़ चुका है वो सब दोस्तों यह क्या दिखा नहीं मैंने साफ बोला आपको मैंने बोला कि चरक सहीता सुत्रिस्तान यह अध्याय अठारा उस्लोक नमद से अले अब ये ईशास लगबक रगध गडाी अजान साल पहले हैं ईसलते कौंकि सब पता था क्या होने वाला है वह साफ करता है कि ओर वार्बार नहीं जाय नहीं सकता है कि इस उपर कई जाए नहीं सकता वो वो क्योंकि यह प्रक्रति उसके गर्व में ही बन जाती है अब गर्व से जो भांडिकल कहा है वो इससे अलग तो नहीं हो सकता ना तो दोस्तों इसका जो तीन लाइन है वो आपको अगले वीडियो में बताऊंगा पूरा उसका बन करूंगा अधर तक के लिए आप वीडियो को देखें और इसको लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा इस